हिंदुस्तान के सभी नागरिकों के लिए एक बेहद जरूरी सूचना भारत में बंद होने जा रहे हैं 2000 रुपे के नोट RBI ने फैसला लिया है कि जिन लोगों के पास 2000 के नोट हैं वो 30 सितंबर तक अपने बैंक खाते में या फिर किसी भी पास की बैंक शाखा में जाकर जमा करा दें या फिर उन्हें बदल लें हाला कि ये नोट अभी लीगल टेंडर रहेंगे यानि आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं इन्हें किसी से भी ले सकते हैं और दे सकते हैं बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको 2000 रुपे के नोट 30 सितंबर से पहले बैंक में जाकर बदल लेने हैं RBI ने clean note policy के तहट ये फैसला लिया है देखे RBI को ये power होती है कि हर 4-5 साल में जब नोट निकाले जाते हैं हम सब जानते हैं नोट कागस के होते हैं और नोट वो मेले होने लगते हैं गंदे होने लगते हैं फटने लगते हैं उसको RBI की भाशा में soil notes कहते हैं तो RBI हर जितने भी note के lots निकलते हैं उसको 4-5 साल बाद उसको replace करना शुरू कर देता है RBI 2000 के note को 2016 में लेकर आई थी उसकी printing 2019 के बाद से बंद हो गई थी और अब RBI ने 2000 के note के circulation को बाजार से बाहर करने का फैसला लिया है RBI के इस फैसले के बाद अब देश का हर नागरे की ये जानना चाहता है कि आखिर RBI ने 2000 के note को बंद करने का फैसला क्यों लिया RBI के इस फैसले का भारत की economy पर क्या असर पड़ेगा 2000 के note को बदलनी की प्रक्रिया क्या होगी क्या RBI का ये फैसला काला धन पर एक प्रहार है RBI के इस फैसले का देश को क्या फायदा होगा आई इन सवालों के जवाब समझते हैं 8 नवंबर 2016 को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित करते हुए पहले से चलन में आ रहे 500 और 1000 के note को बंद करने की घोशना की थी जिसके बाद RBI यानि Reserve Bank of India ने RBI Act 1934 के Section 24-1 के तहर 500 और 2000 के नए note जारी की लगबक साड़े 6 साल बाद 19 मई 2023 को RBI ने 2000 के note को सर्कुलेशन से बाहर करने का एलान कर दिया RBI का ये फैसला किस वज़ा से लिया गया और इसका मौझूदा आर्थ्वयवस्ता पर क्या प्रभाव पड़ेगा आईए ये समझते हैं इससे Black Money का Illegal धंदा करने वाले जो लोग थे उन पे करारी चोट लगेगी जिन लोगों ने रिश्वते खाके घर में 2000 के note का मार लगाया हुआ उन पे चोट पड़ेगी वो पैसा जब आएगा उनसे जब वो पैसा बाहर निकलेगा तो जाहिर सी बात है economy की तरक्की होगी दूसरा क्या है इससे online activity बढ़ेगी online activity बढ़ने का मतलब क्या है online activity में income tax और GST दोनों की चोड़ी संभव नहीं यानि tax collection बढ़ेगी RBI ने 2000 रुपे के note को बंद करने का फैसला तो ले लिया लेकिन बाजार में अभी भी नोटों का इस्तेमाल किया जा सकता है आम लोगों को तो RBI के स्पैस्पे से दिक्कत नहीं होगी लेकिन जिनके पास 2000 के note ज्यादा है उन्हें कई बार में 2000 के note बदलने होंगे 2000 रुपे के note को जमा करने या बदलने की सुईधा सभी बैंकों में दी गई है इसके अलावा RBI के 19 regional offices में भी ये सुविधाएं दी गई हैं जिनके पास issue department है बैंक खातों में 2000 के note को बदलने और जमा करने की सुविधा 23 मई से लेकर 30 सितंबर 2023 तक उपलब्द होगी यानि लोगों को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो इसके लिए RBI ने चार महीने से भी ज्यादा का समय दिया है बैंक में note के exchange के लिए कोई charge भी नहीं लगेगा लेकिन अगर कोई व्यक्ती किसी कारणवश चार महीने की समय सीमा में note का exchange नहीं कर पाता है तो क्या होगा आईए ये भी समझते हैं 30 सितंबर तक अगर note नहीं हाला कि मुझे ये लग रहा है कि जब 30 सितंबर आने वाली होगी तो जो पिछला हम trend देखे तो इस date को एकाद बार extend भी किया जाएगा पर ये मान लेते हैं कि ये extend नहीं होगा तो 30 सितंबर का note फिर legal tender नहीं रहेगा आपके पास 4 महीने से भी जादा है 2000 के note मौझूदा KYC नियमों के तहद बिना किसी प्रतिबंद के bank खातों में जमा किये जा सकेंगे जिन लोगों के पास bank account नहीं है वो भी bankों से note को exchange कर सकते हैं लेकिन अगर उन्हें बदले गए note को जमा कराना है तो उसके लिए या तो अपना account खुलवाएं या पिर किसी और के account को यूज़ कर सकते हैं 2000 के note को बदलने के लिए RBI ने 20,000 रुपे की limit सेट की है यानि एक बार में सिर्फ 10 note बदले जा सकते हैं ऐसे में यह जानना जरूरी है कि अगर किसी को कारोबार या किसी अन्ह जरूरी कामों के लिए 20,000 से ज्यादा की रखम की जरूरत हो तो उसे क्या करना होगा बैंक अकाउंट में जमा कर सकते हैं देखिए बैंक अकाउंट में तो जमा करने पे कोई restriction लगी नहीं है बैंक अकाउंट में अगर आप पर साफ सुत्रा और इमानदारी का पैसा है चार लाख जमा कीजिए 6 लाख जमा कीजिए 8 लाख जमा कीजिए कोई दिक्कत नहीं RBI ने 2000 के नोटों की चपाई 2019 में ही बंद कर दी थी RBI की Annual Report के मताबिक 2016 से लेकर 2018 तक 2000 के कुल 370 करोड नोट चापे गए मही 102 करोड नोटों को नश्ट भी किया गया इस हिसाब से देखें तो 268 करोड 2000 के नोट सर्कुलेशन में होने चाहिए लेकिन 2022 तक के आख़खों को माने तो महझ 214 करोड नोट ही सर्कुलेशन में है यानि 54 करोड 2000 के नोट सर्कुलेशन से गायब है जिनकी kul value एक लाख आठ थाजार करोड रुपे की है ऐसे में ये समझना जरूरी है कि 2000 के नोतों के सर्कुलेशन से गायब होने की वज़ा क्या है दो हजार के नोटों के सर्कुलेशन के गायव होने की दो वज़े हैं पहली वज़े ये है कि ये करीब 6,70,000 की पीक सर्कुलेशन थी वैल्यू वाइस 6,72,000 के दो हजार के नोट थे अब ये घटके 3,62,000 रहे गया थे दो कारणों से खटे थे एक तो ये प्रिंट नहीं हो रहे थे तो जो बैंकों में नोट जो रोग जमा कर रहे थे वो वापस सर्कुलेशन में नहीं राये थे और इसका सबसे पुक्ता सबूत है कि आप एटीम से जब पैसे निकाल रहे थे तो 2000 का कैसेटी उसमें नहीं था दोजार के पैसे निकलते ही थे पर दूसरा जो सबसे बड़ा कारण रहा कि लोगों ने इसको होड करना शुरू कर लिया आरबी आई ने 2000 के नोटों को जारी करने के बाद ये दावा किया था कि नए नोट्स में जाली करंसी बनना संभव है लेकिन आरबी आई का ये दावा गलत सावित हुआ और बीते च्छे सालों में 2000 के 89,836 जाली नोट आरबी आई को मिले हैं जिनकी कुल वैलियू करीब 15 करो 96 लाग के आसपास है वहीं 2000 के नोटों का सर्कुलेशन से गायब होने का मतलब है इसका इस्तेमाल काले धन को छुपाने के लिए किया जा रहा है ऐसे में 2000 के इन गुलाबी नोटों को सर्कुलेशन से बाहर करने का आरबी आई का लिया गया ये फैसला काले धन पर किया गया एक और प्रहार साबित होगा